जी देखें, a force which slow down and stop the things from moving is called frictional force और फ्रिक्शन। ये फ्रिक्शन की डेफिनेशन है। A force which slow down and stop the things, ऐसी को चलती हुई चीज़ों को रोक दे या आहिस्ता कर दे, वो क्या कहलाती है? मज़ाहमत कहलाती है, फ्रिक्शन कहलाती है। हमने ऊपर देखा कि जो साइकिल है वो जब चलता चलता स्लो हो जाता है, आहिस्ता हो जाता है या रुक जाता है, और जो बाल है वो जब रोलिंग बॉल हो रहा है तो जब वो ग्राउंड में एक जगह पर रुक जाता है तो वो क्यों रुकता है? इसी वजह से रुकता है। फ्रिक्शन फोर्स एक कुव्वत है जिसकी वजह से बॉल भी रुक जाता है और साइकिल भी स्लो हो जाता है या कि रुक जाता है। तो ये फ्रिक्शन है जिसकी वजह से जो चलती हुई चीज़ें हैं उनको रोक देती है। ये एक कुव्वत है जिनको रोक देती है चलती हुई चीज़ों को या उनको आहिस्ता कर देती है, इसे कहते हैं फ्रिक्शन। इसी तरह अगर हम लोग देखें कि फ्रिक्शन जो है वो किसी भी जो चलती हुई चीज़ है उसकी एक तो रफ़्तार को कम करेगी और एक जब ज़्यादा चीज़ें चलेंगी, जैसे कि गाड़ियों के जो टायर हैं, इसकी वजह से जब वो चल चल के, ये एक फोर्स ही है ना जिसकी वजह से गाड़ियाँ चल रही हैं, हमने ऊपर पढ़ा है फ्रिक्शन फोर्स, रगड़ पैदा होती है, चलती हैं। तो एक क्या होगा इसकी वजह से, एक तो टायरों के जो गाड़ियाँ हैं या साइकिल है उसके टायर घिस जाएंगे या फट जाएंगे। और एक इसकी क्या वजह है कि ये जब एक तो चीज़ों को चलते चलता रोक देती है या फिर ये चीज़ों को आहिस्ता कर देती है। और इससे इसके बेनिफिट भी हैं, जैसे कि ये चीज़ों को चलती हुई चीज़ों को आहिस्ता भी करेगी और उस उनको तेज़ भी करेगी। इसी तरह जब हम देखते हैं कि जब दो चीज़ों के दरमियान कुव्वत पैदा हो रही है एक दूसरे के साथ, इसी तरह जैसे आप लोग एग्जांपल देख लें कि जब हम लोग किसी चीज़ को खींचते हैं, जैसे ट्राली ले लें या कोई भी टेबल ले लें, जब हम लोग उसे खींचेंगे तो एक फोर्स पैदा होगी, फ्रिक्शन पैदा होगी, रगड़ पैदा होगी, जिसकी वजह से जो टेबल है हम लोग उसे खींचेंगे या ट्राली वगैरह को खींचते हैं। ठीक है, समझ आ गई फ्रिक्शन क्या होती है। आगे देखिए, friction appears when a moving objects. Friction वो है जिसकी वजह से ऑब्जेक्ट जो है मूव करते हैं और कॉन्टैक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ। It is a contact force. Friction की वजह से uh, जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो एक दूसरे के साथ जो मूव ऑन करते हैं, एक दूसरे के साथ उनमें कंटेक्ट पैदा होता है, उसे कहते हैं contact force. There is a less friction when smooth surface such as glass and a marble slide over each each ever each other. There is a more friction when rough surface is such as sandpaper and brick slide over each other. कह रहे हैं कि जब ये सारी चीज़ें आपस में रगड़ती हैं, हम लोग इन्हें किसी भी मशीन को जब हम लोग ये सारी चीज़ें हम लोग इन पे फोर्स लगाते हैं, कुव्वत लगाते हैं, तो ये मोर फ्रिक्शन, इनमें ज़्यादा फ्रिक्शन पैदा होती है। इसी तरह उन्होंने एग्जांपल दी है पेपर की, जब हम लोग किसी भी पेपर को रगड़ते हैं तो उसमें भी एक फोर्स पैदा होती है, फ्रिक्शन पैदा होती है। ठीक है, आप लोग आज इतना ही करें, फ्रिक्शन की डेफिनेशन करें। ये मैंने जो काम लिखा है आप लोग इसे देखें।